देखे बहुत बढ़ी खुशकवरी है एपल टीवी प्लस का जिसने सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है उन सब्सक्राइबर के लिए एक बहुत बढ़ी बदाई है आप सभी को देखे जिनोंने 2020 में न्यू पर्चेज किया था एपल का आईफोन आईपैड आईपोड या फिर एपल का टीवी उन लोगों को एपल लिए था उसका एपल टीवी फ्री प्लस का जो है सब्सक्रिप्शन फ्री वन इयर के लिए जो की फिनिश होने वाला था नव परदर एक्स्टेंशन दे दिया है याने दुबारा एक्स्टेंशन दे दिया है जुलाई 2021 तक के लिए तो यह आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी है फ्री में देखते रहिए उसके कंटेंट को इसका रिजन यह है कि एपल का कहना है कि वह अपने सब्सक्र सब्सक्राइबर को अपने कस्टमर को प्रेशान या बहलाना नहीं चाहता है जिन लोगोंने अलड़ी सब्सक्रिशन लिया हुआ है और पेड सर्विस पे है उनको भी वह एपल स्टोर पर क्रेडिट में पॉइंट्स देगा ताकि वह उनको कंपनेशेट कर सके उनकी जो फ सब्सक्रिप्शन ली हुई है तो आप लोगों के लिए फायदा है और जिनोंने नहीं लिया है उनके लिए मैं आप एक और कुछ कभर देना चाहता हूं वह भी किसी नई पर्चेश पर एपल के फोड़क्ट जैसे की फोन हो गया आईपैड हो आईपोड हो गया एपल का ट है वन येर फ्री ट्रैल वाला वो जून 2020 से पहले खतम हो जाएगा तो उनको वो चीज नहीं मिलेगी तो एपल उन सारे हैपी कस्टमर्स को जो उसके एपल टीवी प्लस के कस्टमर हैं सब्काइबर हैं उनको वाया इमेल से नोटिफाई करेगा तो यह हर किसी के लिए नही सब्सक्राइब कर लिजिए और जो एपल के लवर हैं जो इस तरह के कंटेंट देखते हैं प्लीज उनको शेर कर दीजिए ताकि उनको पता चल जाएगी यह खुशकबर ही आ चुकी है